हेलो दोस्तों, Gopal Singh official 429 में आपका स्वागत है। तो बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में हम सीआरपीएफ मिनिस्ट्रियल के लिए जो रिक्वायरमेंट आया हुआ है 2023 के लिए, तो वो वो पूरी वीडियो में हमारे बने रहिए। हम पूरी जानकारी आपको अपने चैनल के माध्यम से हम देंगे। और सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जो ASI steno and head constable ministerial 2022 requirement 2022 में आया हुआ है, लेकिन ऑनलाइन डेट जो स्टार्ट होने वाला है, यहाँ पे कुछ हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है और ओपनिंग डेट ओपनिंग डेट जो है इसका जो ऑनलाइन का डेट है, जब आप कब अप्लाई कर सकते हैं, ये फोर चार एक दो हज़ार तेईस से क्लोजिंग डेट है पच्चीस एक दो हज़ार तेईस तक। इन इन दोनों के बीचों में आप मतलब आपको चार एक दो हज़ार तेईस से पच्चीस एक दो हज़ार तेईस के बीच में आप इस मिनिस्ट्रियल के लिए सीआरपीएफ मिनिस्ट्रियल के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करते समय का ये है जो एएसआई स्टेनो की तरफ से, एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के जो एप्लीकेशन इनवाइटेड किया गया है आप लोग को मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है। और बता दूं कि जितने भी हमारे कैंडिडेट हैं जो भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, इसका जो रिक्वायरमेंट मांगा गया है वो भी सब पूरी डिटेल हम बताएंगे आपको। पहले बात करूं वैकेंसीज़ की, तो वैकेंसीज़ जो notify for male and female candidate के लिए दोनों के लिए है। और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो के लिए जो जनरल में सीटें दी गई हैं वो 58 है। वहीं पे ईडब्ल्यूएस की जो सीटें दी गई हैं वो 14 हैं और ओबीसी की 39 और एससी की 21 और एसटी की 11। टोटल पोस्टें 143 है, मतलब 143 स्टेनो के लिए वैकेंसी आई हुई है। और बात करूँ वहीं पे तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए जो जनरल के लिए है, जो अनरिजर्व के लिए है, 532 सीटें हैं। और ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो 132 सीटें आई हुई हैं। और ओबीसी की बात करूं तो 355 सीटें आई हुई हैं। और एससी की बात करूं तो 197 और एसटी की बात करूं तो 99। टोटल पोस्टें ये one thousand three hundred one five है। और ये जो जितने भी सीटें हैं ये सेकेंड का पोस्ट है। और ये जो इनका जो असिस्टेंट सब स्टेनो के लिए जो पे लेवल है, जो पे है इनका फाइव है और हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए फोर्थ लेवल का पे ग्रेड है। वहीं पे बात करूं तो कि एज लिमिट की बात करूं तो एज लिमिट यहाँ देखो लिखा हुआ है, age limit of candidate should be eighteen to twenty five year age on not born before the, कहने का मतलब कि 18 से 25 साल के जो जिनका भी एज हो रहा है वो अप्लाई कर सकते हैं। और इनका जो लास्ट डेट है पच्चीस एक दो हज़ार तेईस है, मतलब इस फॉर्म का अप्लाई का जो डेट है लास्ट डेट वो पच्चीस एक दो हज़ार तेईस में ये फॉर्म क्लोज हो जाएगा, ऑनलाइन होना बंद हो जाएगा। Candidate should be not be born, मतलब छब्बीस एक उन्नीस सौ अंठानवे से पच्चीस एक दो हज़ार पाँच के बीच अगर आपका date of birth date of birth आता है तो आप ये एलिजिबल हैं इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, सीआरपीएफ मिनिस्ट्रियल के लिए या जो भी है स्टेनो के लिए या मिनिस्ट्रियल के लिए। अब बता दूं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या मांगा गया है। क्राइटेरिया यही है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें टेन प्लस टू होना चाहिए या इसके समकक्ष कोई डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। अगर टेन प्लस टू है आपके पास तो आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। और अप्लाई करते समय आपको कोई भी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, तो भी ठीक, नहीं है तो प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपको ओनली टाइपिंग आना चाहिए। वहाँ पे आपको टाइपिंग कराया जाएगा, दस मिनट का टाइम मिलता है और टाइपिंग में आपको बैक स्पेस काम नहीं करता है, ऑनलाइन टाइपिंग होती है। उसको आप अगर टाइपिंग क्वालिफाई करते हैं तो ही अब आपका ये माना जाएगा कि आप ये टाइपिंग में पास हैं, क्योंकि आप सर्टिफिकेट ले जाकर और टाइपिंग नहीं कर पाएंगे तो उसका कोई मतलब नहीं है। अब बता दूं कि रिटन के बेस पे आपका जो मेरिट है वो बनेगा। और रिटन और पहली बात तो ये फिज़िकल होगा। फिज़िकल में आपका कोई रनिंग का इसमें क्राइटेरिया नहीं दिया गया है। आपका जो चेस्ट हाइट और वेट और डॉक्यूमेंटेशन और रिटन, यही है प्रक्रिया। आपका जो भी फिज़िकल में पीएसटी में चेक होगा, ये सब चीज़ें ही चेक होगा। इसमें रनिंग रनिंग का कोई प्रावधान नहीं बना हुआ है, क्योंकि ये मिनिस्ट्रियल का जॉब है। इसमें बात करूं कि जो टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं आपके, इंग्लिश टाइपिंग स्पीड आपका क्या होना चाहिए वो पूरी जानकारी हम देंगे। इंग्लिश टाइपिंग स्पीड इसमें थर्टी वर्ड पर मिनट लिखा है, लेकिन आपसे वो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट लिया जाएगा। हिंदी ये टाइपिंग जो स्पीड है वो थर्टी वर्ड पर मिनट आपसे लिया जाएगा। यहाँ थर्टी अगर लिखा है तो कहीं ना कहीं मिसिंग है, क्योंकि इंग्लिश की जो टाइपिंग है वो thirty five word per minute, दस मिनट के लिए आपको जब टाइम मिलेगा तो दस मिनट में आपको तीन सौ पचास वर्ड आपको करने होंगे। और हिंदी टाइपिंग स्पीड आपकी तीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए। हिंदी टाइपिंग मतलब दस मिनट में आपको तीन सौ वर्ड आपको टाइप कर देने हैं। वहीं पे बात करूं स्टेनो के लिए तो जो भी टेन प्लस इंटरमीडिएट मांगा गया है, उसके बाद आपको जो स्टेनो है उसका स्पीड जो मांगा गया है वो दस मिनट में अस्सी वर्ड पर मिनट का मांगा गया है। जो ट्रांसक्रिप्शन जो है फिफ्टी मिनट इन इंग्लिश और सिक्सटी फाइव मिनट्स इन हिंदी आपको करने हैं। ये जो एलिजिबल क्राइटेरिया दिया गया है ये आपको आपको होना चाहिए, तभी उस पोस्ट के लिए आप वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये सिर्फ सब आता है तो आप अप्लाई करिए और ये ये आपका जो ट्रेड टेस्ट है वो आप निकालिए और रिटन में मार्क्स अच्छा लाइए और आपका ज्वाइनिंग पक्का। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियो डिफेंस से रिलेटेड जानकारी हम अपने चैनल के माध्यम से हम देते रहते हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।